Assalam o alekum dosto, main aapki host hoon iffat. आज बेंटोंग कॉन्फ्रेंस की पैंसठवीं सालगिरह है। चीन और Pakistan ने पहली बेंटोंग कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लिया था। गुज़श्ता पैंसठ बरसों को देखें तो एशियाई और अफ्रीकी ममालिक ने बहुत शानदार कामयाबियाँ हासिल की हैं। पाँच साल कबल चीनी सदर शी जिनपिंग ने एशियाई और अफ्रीकी रहनुमाओं के इजलास से खिताब करते हुए कहा कि हम तमाम ममालिक को एक दूसरे के साथ मिलकर विन विन तआवुन पर मुबनी एक नई तर्ज़ बैनुल अक़वामी ताल्लुकात को कायम करने चाहिए। एशिया और अफ्रीका के दरमियान तआवुन को मज़ीद मजबूत बनाना चाहिए और बनी नौ इंसान के लिए एक हम नसीब समाज तकमील देना चाहिए। रवां बरस आलमी सतह पर वबा के फैलाव ने सारी इंसानियत के लिए हम नसीब समाज की तामीर के फ़रोग़ को नई अहमियत दी है। चीन और Pakistan बैनुल अक़वामी की बेहतरीन मिसाल है और वबा के दौरान हम मजबूती से एक दूसरे की हिमायत कर रहे हैं। आज हमारे साथ हैं पीटीआई और सीपीसी कॉरपोरेशन के एडवाइज़र बायजीद खासी साहब। वो इन मौज़ूआत पर अपने ख़यालात का इजहार करेंगे कि वबा के दौरान चीन और Pakistan कैसे एक दूसरे की मदद कर रहे हैं और इस वबा के दौरान हमें क्या करना चाहिए। आइए हम एक साथ सुनते हैं।
कोरोना वायरस के चलते Pakistan और चीन ने अपनी बेमिसाल दोस्ती का मुजाहरा पूरी दुनिया को दिखाया और जैसे कि आपने देखा कि चीन में जब ये वायरस आया तो फौरी तौर पे Pakistan ने सबसे पहले बढ़ चढ़ के China के लोगों की इमदाद के लिए जितना हमसे हो सका हम लोगों ने, हमारी गवर्नमेंट ने सपोर्ट की। और जैसा कि आपने देखा कि जब Pakistan में ये वबा आई तो उसमें सबसे पहले बढ़ चढ़ के China ने अपने दोस्तों ने का हक अदा किया। चीनी बहन भाइयों ने अपनी खून पसीने की कमाई से Pakistan के लोगों की इमदाद की। China ने अपने सबसे अच्छे तजर्बाकार जिन डॉक्टर्स को जिन्होंने वुहान के अंदर इस वबा के साथ लड़े और उसको शिकस्त दी, उन डॉक्टर्स को Pakistan भेजा बगैर छुट्टी के। वो डॉक्टर्स यहाँ पे आए, हम उनको खराज तहसीन पेश करते हैं और उन्होंने यहाँ पे आके पाकिस्तानी डॉक्टर्स को ट्रेन किया, अपने तजर्बे से उनको इस्तिफादा दिया। इसके अलावा मैं ये कहना चाहूँगा कि चीनी सदर शी जिनपिंग जिन्होंने आलमी फोरम्स पे बहुत सारे टाइम पे ये बात की है, जैसे एशिया अफ्रीका कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये बात की कि ये पूरी दुनिया एक ख़ानदान है, एक कम्युनिटी है और हमें एक यकमुश्त होके दुनिया से नासूरों का ख़ात्मा करना है, उन बुराइयों का ख़ात्मा करना है कि जिसकी वजह से हम एक दूसरे के साथ भाईचारे के साथ नहीं रहते। उन्होंने ये भी कहा कि हम तमाम मुल्कों को, ममालिक को मिल करके बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं, जैसे आज ये कोरोना वायरस है तो इसी ये एक एग्जांपल है, इसी तरह जिसमें पूरी दुनिया को यकमुश्त होके इससे लड़ना पड़ रहा है। तो इसी तरह हम लोगों को अच्छे टाइम में भी इस दुनिया को आगे लेकर चलना पड़ेगा, ग्लोबल कम्युनिटी को स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। मैं बहुत मशकूर हूँ चीनी हुकूमत का कि जिन्होंने Pakistan को इस मुश्किल घड़ी में बहुत अच्छे तरीके से हेल्प आउट किया, मदद की। और अब हम ये चीज़ आपको हम भी यकीन दहानी कराते हैं कि जब भी Pakistan की ज़रूरत पड़ेगी तो Pakistan बढ़ चढ़ के चीन के साथ शाना बशाना खड़े होके हर चीज़ का सामना करेगा। और मैं फिर से बहुत शुक्र शुक्रिया अदा करता हूँ। Pakistan China दोस्ती जिंदाबाद।
बहुत बहुत शुक्रिया बायज़ीद खासी साहब। जैसा कि आपने कहा है कि आलमी सतह पर कोई तन्हा नहीं रह सकता और एक तरफा इकदाम से किसी को फ़ायदा नहीं पहुंचेगा। हम तमाम ममालिक को इंसदाद वबा के लिए मुत्तहिद होना चाहिए और बनी नौ इंसान के हम नसीब समाज की तामीर की हिमायत करनी चाहिए।